मैं HANWANT SINGH JAITAWAT, सह आचार्य कृषि अर्थशास्त्र, बाबा भगवान दास राजकीय महाविद्यालय चिमनपुरा, विषय एग्रीकल्चर फाइनेंस एंड कोऑपरेशन, यह B S C G honours part second में चलता है। आज मैं, जैसा कि मैंने पिछली क्लास में सहकारिता के अर्थ के बारे में बताया था, आज मैं आपको भारत में सहकारिता विकास का संक्षिप्त इतिहास के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। देखिए, सहकारिता भारत में बहुत पुराने समय से ही जारी थी, जिसमें मिलजुल कर काम करना संयुक्त परिवार में भारत में ये देखा गया। इसके अलावा भी पुराने समय में जब गांव ही एक पूर्ण रूप से स्वतंत्र आर्थिक इकाई के रूप में थी, तब भी लोग मिलजुल कर ही अपना जो भी कार्य था वह करते थे। लेकिन यदि भारत में सहकारिता के क्रमबद्ध विकास की बात करें तो हम भारत में सहकारिता के उद्गम व विकास को दो भागों में बांट सकते हैं। दो भागों में बांटकर हम यह बात बता सकते हैं, क्योंकि बहुत लंबा समय सहकारी, सहकारिता के विकास में लगा है। पहला समय जो आप बांट सकते हैं अपनी सुविधा के लिए, वह है स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व का युग, और दूसरा समय जो बांट सकते हैं अपन अपनी सुविधा के लिए, वह है स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद का युग। तो सहकारिता को विकास को हम इन दो युगों के रूप में बता सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व का युग। देखिए, भारत में सहकारिता प्राचीन काल से ही विद्यमान है। प्राचीन काल के इतिहास के अध्ययन से पता चलता है कि आत्मनिर्भर ग्राम प्रशासन संयुक्त परिवार प्रणाली तथा पंचायत इत्यादि सभी सहकारिता के बुनियादी सिद्धांतों पर आधारित रहे हैं। भारत में सहकारी आंदोलन का सूत्रपात 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुआ। स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व युग को भी चार भागों में बांट सकते हैं, जैसे प्रारंभिक चरण या शुरुआती चरण, इनिशियल और इनिशिएशन फ़ेज़। यह समय 1904 से लेके 1911 का मानते हैं। दूसरे चरण में हम प्रस्तुत करते हैं संशोधन चरण, मॉडिफिकेशन फ़ेज़। यह समय रहा है 1912 से लेकर 1918 तक का। तीसरा चरण विस्तार चरण, एक्सपांशन फ़ेज़। यह समय रहा है 1919 से उन्नीस के बीच। और चौथा और आखिरी पुनर्गठन चरण, रिकंस्ट्रक्शन फ़ेज़, इसका समय 1930 से 1946। तो आज़ादी के पूर्व भी हम इन चार चरणों में समय को बांटकर सहकारिता के विकास की बात कह सकते हैं। जैसा कि पहला चरण स्वतंत्रता से पूर्व का प्रारंभिक या शुरुआती चरण है। यह समय 1904 से 1911 के बीच का है। देखिए, इस समय में, पुराने समय में ग्रामीण साख सेवा पर गैर संस्थागत वित्तीय संस्थाओं जैसे साहूकार, महाजन, जमींदारों आदि का पूर्ण एकाधिकार था, जो किसान से बहुत ऊँची ब्याज दर वसूलते थे। कुछ मामलों में तो मजबूर किसान को अपना घर, सामान, जमीन तक ऋण चुकाने के लिए बेचने पड़ जाते थे। इस अनिश्चित व भयानक स्थिति के खिलाफ कुछ क्षेत्रों में इन सूदखोरों के विरुद्ध किसानों ने उग्र आंदोलन भी किए। शुरुआत में महाराष्ट्र के अहमदनगर व पूना क्षेत्रों में आंदोलन किया गया, जिसने सरकार का ध्यान आकर्षित किया व उन किसानों को बचाने के लिए व उनके असंतोष को कम करने के लिए उस समय की अंग्रेज सरकार ने तीन कानून पास किए।
पहला, डेक्कन कृषि राहत अधिनियम अठारह दूसरा, भूमि सुधार ऋण अधिनियम उन्नीस तीसरा, कृषक ऋण अधिनियम अठारह इन अधिनियमों को पारित पारित करने का उद्देश्य किसान को वित्तीय सहायता प्रदान करना था, लेकिन इनसे किसानों को अधिक सहायता न मिल सकी। सन अठारह में फ्रेडरिक निकलसन ने मद्रास प्रांत में कृषि बैंक स्थापित करने संबंधी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसी समय डुपर्ने ने उत्तर भारत में तथा सर एडवर्ड मैकलेगन ने पंजाब में ग्रामीण बैंकों की स्थापना पर ज़ोर दिया। सन 1900 में भारत सरकार द्वारा नियुक्त सर एडवर्ड ला समिति ने रेफेसिन सहकारी समितियाँ स्थापित करने का सुझाव दिया। 1901 में अकाल आयोग ने भी ग्रामीण सहकारी साख समिति का गठन करने पर बल दिया। इन सब प्रयत्नों का फल यह हुआ कि 1904 में सहकारी साख समिति अधिनियम पास किया गया। इस अधिनियम की महत्वपूर्ण प्रमुख विशेषताएँ निम्न है। पहला, सहकारी समितियों का वर्गीकरण ग्रामीण व सहकारी समितियों के रूप में किया गया। ग्रामीण सहकारी समिति में पाँच में से चार कृषक समुदाय के व शहरी सहकारी समिति में पाँच में से चार चार सदस्य गैर कृषि क्षेत्र के होंगे। दूसरा, इन समितियों का संगठन व नियंत्रण सहकारी रजिस्ट्रार के हाथों में होगा। तीसरा, ऋण देने का आधार व्यक्तिगत व समपार्श्विक प्रतिभूति रखा गया। चौथा, सहकारिता का सिद्धांत एक आदमी एक वोट अधिनियम निर्धारित वोट अधिनियम में निर्धारित किया गया। दूसरा समय का चरण जिस नाम से प्रस्तुत कर रहे हैं वह संशोधन चरण है। यह 1912 से 1918 के बीच का समय है। 1904 के अधिनियम की कमियों को सुधार कमियों का सुधार सहकारिता अधिनियम 1912 में किया गया। इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएँ निम्न थी। पहला, इस अधिनियम में सभी सहकारी समितियों को कानूनन संरक्षण प्रदान किया गया। दूसरा, प्राथमिक समितियों का दायित्व इस अधिनियम में सीमित रखा गया व केंद्रीय समितियों का दायित्व असीमित रखा गया।
1912 के इस अधिनियम में सभी प्रकार की समितियों के पंजीकरण का प्रावधान किया गया। इसमें ग्रामीण सहकारी समितियों व साख व गैर साख समितियों का उद्भव इस कानून के द्वारा हुआ। लेकिन यह वृद्धि सभी क्षेत्रों में समान रूप से नहीं हुई, यह कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित रही। सन 1914 में सरकार ने सहकारी आंदोलन का मूल्यांकन करने के लिए सर एडवर्ड मैकलेन की अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की, जिसने सन 1915 में अपनी रिपोर्ट में अनेक सुझाव दिए। इस समिति ने निम्न महत्वपूर्ण टिप्पणियाँ की। पहला, समिति सदस्यों की अशिक्षा। दूसरा, धनराशि का दुरुपयोग। तीसरा, बड़े पैमाने पर भाई भतीजावाद। चौथा, ऋण स्वीकृति में अनावश्यक देरी, भुगतान चुकाने में अनियमितता। ये कमियाँ इस समिति ने गिनाई और साथ ही समिति ने सुधार के निम्न सुझाव दिए। पहला, सहकारिता के सिद्धांतों के बारे में सभी सदस्यों को जागरूक करना चाहिए। दूसरा, व्यवहार केवल सदस्यों तक सीमित रहना चाहिए। तीसरा, ईमानदार सदस्यों को ऋण देने का मुख्य आधार होना चाहिए। चौथा, आवेदनों की सावधानीपूर्वक जाँच करके ही ऋण देना चाहिए व ऋण के उचित उपयोग की जानकारी भी रखनी चाहिए। चौथा, ऋण सट्टेबाजी के उद्देश्य को पूरा करने के लिए नहीं दिया जाना चाहिए। पांचवा, अंतिम अधिकार समिति सदस्यों के पास ही होने चाहिए, न कि ऑफिस पदाधिकारी के पास। इसके आगे सदस्यों के बीच बचत को प्रोत्साहन किया जाना चाहिए ताकि रिजर्व का निर्माण हो सके। आठवां, एक आदमी एक वोट का कड़ाई से पालन होना चाहिए। नौवां, जहाँ तक संभव हो पूंजी केवल सदस्यों की बचत से ही जुटाई जानी चाहिए। और दसवां, समय पर भुगतान की पाबंदी का सख्ती से पालन होना चाहिए। समय के आज़ादी से पूर्व समय के तीसरे चरण को अपन विस्तार के चरण के नाम से कह सकते हैं। यह समय 1919 से उन्नीस के बीच का है। इस चरण को भारत में सहकारी आंदोलन का स्वर्णिम युग कहा जाता है।
चेम्सफोर्ड अधिनियम के तहत सहकारिता को प्रांतीय विषय के अंतर्गत रखने के कारण इसका तीव्र विकास हुआ। इसी समय में पंजाब 1924 में भूमि विकास बैंक का जन्म हुआ। उसके तुरंत बाद 1925 में मद्रास व 1926 में बॉम्बे में भी भूमि विकास बैंक की स्थापना हुई। आज़ादी के पूर्व के समय को चौथे चरण को हम पुनर्गठन चरण 1930 से 1946 का समय मानते हैं। इस पुनर्गठन चरण में क्या हुआ सहकारिता के बारे में? देखिए 1931 में केंद्रीय बैंकिंग जाँच समिति ने अनुचित देरी व अपर्याप्त ऋण की तरफ़ ध्यान दिलाया। 1932 में मद्रास सहकारी समिति अधिनियम सहकारी आंदोलन को गति देने के लिए बनाया गया। मद्रास सहकारी भूमि विकास अधिनियम 1934 दीर्घकालीन ऋण आपूर्ति के लिए बनाया गया। 1930 की आर्थिक मंदी व कृषि कीमतों में असामान्य गिरावट के कारण सहकारी आंदोलन को धक्का पहुँचा। अनेक जाँच समितियों का निर्माण, सहकारी समितियों के पुनर्निर्माण व पुनर्गठन के लिए किया गया। ये निम्न थे। विजया राघवाचार्य समिति मद्रास में, ट्रावनकोर पुनर्वास जाँच समिति मैसूर, ग्वालियर की काले समिति, पंजाब की वैश्य समिति इत्यादि। 1944 में कृषि वित्त उप समिति प्रोफेसर गाडगिल की अध्यक्षता में बनी, जिसमें निम्न सुझाव दिए गए। पहला, सरकारी समितियों को सीमित दायित्व स्वीकार करना, सहकारी समितियों को सीमित दायित्व स्वीकार करना चाहिए। दूसरा, किसान की ऋण चुकाने की योग्यता का आकलन भुगतान चुकाने की क्षमता के आधार पर होना चाहिए। तीसरा, छोटी सहकारी समितियों को उनकी व्यवस्थापन लागत पर, उनको उनकी व्यवस्थापन लागत पर अनुदान देना चाहिए। चौथा, साख को विपणन से जोड़ना चाहिए।
1945 में सहकारी योजना समिति डॉक्टर आर जी सरैया की अध्यक्षता में बनी। इस समिति ने सहकारी आंदोलन के असफल होने के पीछे अशिक्षा व सरकार की हस्तक्षेप न करने की नीति को जिम्मेदार बताया। यह बात मैंने भारत में सहकारी आंदोलन की स्थिति आज़ादी से पूर्व के बारे में बताया। इससे आगे वाली क्लास में मैं आपको आज़ादी के पश्चात सहकारी आंदोलन की गति के बारे में बताऊंगा। धन्यवाद।